हलो दोस्तो आज मैं आया हूँ एक नए बिजिन्स आडिया लेकर आप यह देख रहे हैं यह आपका कमाइंड राइस मिल मेकिंग मशीन सरल बाशना में कहा हूँ मशीन एक है और काम अनियक है मैं आपको बता देता हूँ इसमें आप दान को डालके चावल निकाल सकते हैं और साथ ही दोस्तो इधर से आप गियों को डालके आटा पीश सकते हैं और इरे से आप हल्दी दालके मिर्ज सक्टा दालके द्धनिया डालके उसे ग्राइड करे उसका पॉडर बनाके पॉच पेक करके मार्केट में सैल कर सकतें जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें कैका एड़म आप इसके नग ग्रैंट कर सकते है जैसे कि आपको दोस्तो स्क्रीन पर दिख राए इसमें आप मिर्च ग्रैंट करके मिर्च पॉडर बना सकते हैं इसमें आप दान को डाल के चावल निकाल सकते हैं जी हाँ यह बहुत ही एक पोटेबल मशीन है जरासी जगा में आपके मशीन आ जाती है और आपका सिंगल फेस मात 3 HP मोटर पर आप यह मशीन रन करती है मतलब इस एक मशीन है और इसमें आप 36 तरह के बिजनिस कर सकते हैं जैसे कि मैंने आपको अभी स्क्रीन पर सारे प्रोड़क दिखाएं इसके अलावा भी और भी प्रोड़क इसके अंदर आप ग्रैंड कर सकत हैं और भी आइटम को इसके अंदर ग्रैंड कर सकते हैं तो दोस्तों मैं मशीन के रूड़क और आपको बताता हूं मशीन के बारे में यह जो मशीन है हमारी ओन हो चुकी है आप देख रहे हैं इसके ऊपर में हमने घीयों को डाल दिया है जैसे कि हम यहां से आप दान को डालके शावल भी निकाल सकते हैं ऐसी दोस्तों जैसे घिवू डालके हम आटा निकाल रहे हैं और उसी के ही बरावर से आप मिर्च को डालके पौडर तयार कर सकते हैं और उसे मार्केट में सेल कर सकते हैं आप यह देख रहे हैं यह एक पोटेवल मश बहुत ही अराम से और बहुत ही अच्छा ये production देती है इसकी motor देखे किती बेहतरी तरीके से रन कर रही है जैसे कि आप देख रहे है कितनी बेहतरी तरीके से ये रन कर रही है दोस्तो देखा आपने किस तरह से हमने इंगेंगों को डाला और गियुन को इतनी ग्रेडड करके आठा तयार करदी है आठा जो हमारे बॉक्स के अंदर आगया है मैं आपको दिखा देता हूं मशीने कितनी बेसी तरीकए से आपको आठा तैयार करा देखे कितनी बेतीन तरीके थे कितनी fine quality से इन्हें गियों को पीसाई grand करा आठा तयार करा ये आठा आप पाहुश में pack करके उसे market में sale कर सकते हैं दोस्तों मैं आपको कुछ machine के बारे में और जानकारी दे देता हूं ये हमारे hopper दिये गए हैं इसमें आप एक बार में 12 किलो धान डालेंगे और आपका करीब 200 किलो एक घंटे में आपका धान से चावन निकल जाएगा इधर से आप इसमें करीब 13 किलो एक बार में घिहूं डाल देंगे और वो इसकी crashing power है 50 किलो एक घंटे में इसके अटा तयार हो जाता है ऐसी इसमें धनिया, मिर्चे वगरा भी आप इसमें इधर से डाल सकते हैं वो उसके quantity को पर depend करती है कि मिर्च आपका सीला है कि सूका है कैसा है इसमें आप डाल के उसे पीश सकते हैं साथ ही दोस्तो ये मोटर की बात करूँ इसे तो ये 3HP की मोटर पर आपका रन करता है जैसे कि आप देख रहे हैं 3HP की मोटर लगी है सिंगल फेस है आपका और बहुत ही अच्छा प्रोड़क्शन है इसका जैसे कि मैंने आपको बताये था अगर मैं इसके profit की बात करूँ दोस्तो दिन का अगर इस machine को चला के आप दिन का आप 2500 से 3000 रुपय कमा सकते हैं बिल्कुल सही सुना दोस्तों आपने दिन में इसको चला के 2500 से 3000 रुपय कमा सकते हैं ये कितने मुनाफिय वाला बिजन्स है आप देख रहे हैं साथी दोस्तो मैं आपको एक जानकरी और भी देना चाहूंगा कि जैसे कि बहुत सारे हमारे बिहार के यूपी के विवर्स हो गए वो मशीन किस तरह से वर्क करते हैं कबने दोरा ओनलाइन फ्री ट्रेनिंग प्रोग्रैम दिया जा रहा है जिसके अंतरगत आपको बताया जा रहा है मशीन किस तरह से वर्क करती है और किस तरह से प्रोड़क्शन करती है साथी दोस्तो एक ओफर आपके लिए और दिया जा रहा है जी अगर आप इस मशीन को पर्चेस करते हैं तो हमारे स्क्रीन पर दिये गए नमबरों पर भी आप हमें कॉल कर सकते हैं जैसे कि आपको स्क्रीन पर नमबर दिख रहे हैं इस नमबरों पर आप कॉल कर सकते हैं और मशीन के जानकारी प्राप कर सकते हैं उठाइए फून, लगाइए कोर और आफर का फाइदा उठाइए.